नमस्कार, स्वागत है आपका Jansatta में। मैं कृष्णा शुक्ला लेकर आई हूं आपके लिए खेल जगत की बड़ी खबरें। साउथ अफ्रीका के खिलाफ तीन मैच की सीरीज के पहले टी ट्वेंटी में अर्शदीप सिंह ने टीम इंडिया की जीत में अहम भूमिका निभाई। उन्होंने चार ओवर में बत्तीस रन देकर तीन विकेट लिए। वो प्लेयर ऑफ the match भी चुने गए। अर्शदीप सिंह ने तीन विकेटों पर अपने पहले ओवर में सिर्फ सात रन देकर ही लिए थे। मैच के बाद उन्होंने बी सी सी आई टी वी को दिए इंटरव्यू में अपनी सफलता का राज खोला। खास ये था कि उन्होंने अपनी सफलता का श्रेय राहुल द्रविड़ को न देकर टीम के बॉलिंग कोच पारस म्हाम्ब्रे को दिया। इसके अलावा सीरीज के बाकी दोनों टी ट्वेंटी मैचों को लेकर अपनी योजनाओं का भी खुलासा किया। मैच के बाद भारतीय क्रिकेट टीम के गेंदबाजी कोच पारस म्हाम्ब्रे ने अर्शदीप का इंटरव्यू लिया। उन्होंने अर्शदीप से पूछा, आपका प्रदर्शन बहुत ही शानदार रहा है, मुझे अपनी तैयारियों के बारे में बताइए, क्योंकि पिछली सीरीज में आपने थोड़ा ब्रेक ब्रेक लिया था, तो फिर आपने यहाँ से राष्ट्रीय क्रिकेट अकादमी में जाने के बाद क्या तैयारियां की? अर्शदीप ने बताया, जैसा आपका प्लान था कि थोड़ा स्ट्रेंथ और फिटनेस पर काम करना है, तो मैंने बेंगलुरु जाकर वही किया। मेरा मानना है कि उससे काफ़ी मदद मिली है। रिफ्रेशिंग फील कर रहा हूं और आप जो तैयारियों वाली बात कह रहे हैं उसका काफ़ी क्रेडिट आपको जाता है। इस पर पारस बोले, thank you यार, बहुत अच्छी चीज़ है ये। भारतीय क्रिकेट टीम ने अट्ठाईस सितंबर दो हज़ार बाईस की रात तीन मैच की सीरीज के पहले टी ट्वेंटी में साउथ अफ्रीका को आठ विकेट से हरा दिया। SuryaKumar यादव और भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान रोहित शर्मा के लिए ये मुकाबला व्यक्तिगत उपलब्धियों से भरा रहा। इस मैच में SuryaKumar ने कई रिकॉर्ड अपने नाम किए। उन्होंने पाकिस्तान के मोहम्मद रिजवान को भी पीछे छोड़ दिया। रोहित शर्मा ने पूर्व कप्तान एम एस धोनी को पछाड़ दिया। Rohit Sharma T twenty international में बतौर कप्तान एक साल में सबसे ज्यादा मैच जीतने वाले भारतीय कप्तान बन गए हैं। उन्होंने महेंद्र सिंह धोनी का छह साल पुराना रिकॉर्ड तोड़ दिया है। जिस मैदान पर खेलना हर क्रिकेटर का सपना होता है, उसी मैदान पर क्रिकेट जगत की सबसे सफल एक दिवसीय गेंदबाज झूलन गोस्वामी ने अपने संन्यास की पटकथा लिख डाली है। उन्होंने इस महान प्रयास को टीम इंडिया के ने भी यादगार विदाई दी। तीन एक दिवसीय मैचों की श्रृंखला में इंग्लैंड को करारी मात देकर उस क्षण को यादगार बना दिया जो दो दशक से भी अधिक समय के बाद भारत ने इंग्लैंड को उसी की धरती पर हराया है। यूं तो ज्यादातर खिलाड़ी खेल को अलविदा कहने के लिए अपनी सरजमी को चुनते हैं, लेकिन झूलन की सोच अलग रही। उन्होंने लॉर्ड्स पर खेल को अलविदा कहना, कहना ज्यादा उपयुक्त लगा। किसी सौभाग्यशाली खिलाड़ी को ही ऐसा अवसर प्राप्त होता है कि वो लॉर्ड्स जैसे मैदान पर अपना आखिरी मैच खेले। अभी के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहिए Jansatta के साथ। धन्यवाद।